Dear students, welcome to GCU Learning Management System. Dear students, Intermediate Part 1 Chemistry का चैप्टर नंबर 8 हमने स्टार्ट किया था, केमिकल इक्विलिब्रियम। केमिकल इक्विलिब्रियम में आज हम देखेंगे कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Expression कैसे लिखते हैं। यानी एक तो सिंपली आपको पता है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बराबर होता है प्रोडक्ट ओवर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन, जो है प्रोडक्ट ओवर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है, यानी प्रोडक्ट रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन की रेशियो के इक्वल होता है Kc। Equilibrium constant expression है कि अगर हमें डाटा दे दिया जाए तो हम Kc की वैल्यू कैसे निकालेंगे, हम Kc की वैल्यू किस तरह से फाइंड करेंगे गिवन डाटा से। ये है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Expression। हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, उस एग्जांपल से इसको समझने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास रिएक्शन है हैबर प्रोसेस का। नाइट्रोजन जब हाइड्रोजन से मिलता है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर अमोनिया बनाते हैं। अब इसमें नाइट्रोजन का एक मोल है, हाइड्रोजन के तीन मोल हैं और अमोनिया के दो मोल हैं। हम यूं फर्ज कर लेते हैं कि नाइट्रोजन के हमारे पास ए मोल हैं, हाइड्रोजन के हमारे पास बी मोल हैं, जबकि अभी तक प्रोडक्ट के जीरो मोल हैं व्हेन टाइम इज जीरो, यानी अभी रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुआ, अभी हमारे पास सिर्फ रिएक्टेंट्स हैं, नाइट्रोजन के ए मोल हैं और हाइड्रोजन के बी मोल्स हैं, अमोनिया अभी तक बनना स्टार्ट नहीं हुआ। जब इक्विलिब्रियम पर पहुंचेंगे, जब रिएक्शन स्टार्ट होगा, रिएक्शन होगा, जब अमोनिया बनना शुरू होगा तो अमोनिया के दो मोल बनेंगे। अमोनिया के दो मोल हैं। अगर हम अमोनिया की कंसंट्रेशन को x से लिखें, इसके मोल्स को, तो ये बनेंगे दो मोल टू एक्स। जब अमोनिया के दो मोल बनते हैं तो हाइड्रोजन के तीन मोल कम होते हैं, यानी हाइड्रोजन के तीन मोल हों तो हमारे पास आ जाते हैं अमोनिया के दो मोल। बैलेंस केमिकल इक्वेशन भी यही बता रही है कि नाइट्रोजन का अगर एक मोल हो, हाइड्रोजन के तीन मोल हों तो अमोनिया के दो मोल बनते हैं। तो चेंज क्या आया, पहले इसके जीरो मोल थे, अब इसके दो मोल बन गए, मैंने प्लस का साइन लगा दिया, प्लस टू एक्स। जबकि हाइड्रोजन के तीन मोल कम हो रहे हैं, इसका मतलब माइनस थ्री एक्स।
और फिर नाइट्रोजन का एक मोल कम हो रहा है माइनस वन एक्स या माइनस एक्स। मींस अमोनिया के दो मोल अगर हमने यहाँ पर प्रीपेयर करने हैं तो हाइड्रोजन के तीन मोल यूज होंगे जबकि नाइट्रोजन का एक मोल यूज होगा। अब नाइट्रोजन के हमारे पास मोल थे कितने? ए मोल। कम कितने हो गए? एक्स मोल। तो इसका मतलब इसके बच कितने गए? ए माइनस एक्स मोल बच गए। हाइड्रोजन के हमारे पास बी मोल थे, यूज कितने हो गए? थ्री एक्स, तो बच कितने गए? बी माइनस थ्री एक्स। और इसी तरह प्रोडक्ट के हमारे पास दो मोल बन गए जब इक्विलिब्रियम पर रिएक्शन पहुंचा। यानी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के मोल कम हो रहे हैं। क्यों कम हो रहे हैं? क्योंकि अमोनिया बन रहा है। कितने कम होंगे मोल? जितने इनके साथ कोएफिशिएंट हैं। फर्ज करें ये ए मोल है, ये बी मोल है, तो इसके तीन मोल हैं तो बी माइनस थ्री एक्स, इसका मतलब इसके तीन मोल कम होंगे। और ए और बी क्या है? ये गिवन मोल्स हैं, इसके ए मोल्स हैं, खत्म कितने हुए? एक्स, तो ये आ गया ए माइनस एक्स। तो ये रिएक्टेंट के मोल हैं एट इक्विलिब्रियम और ये टू एक्स प्रोडक्ट के मोल हैं एट इक्विलिब्रियम। अब क्या करेंगे हम इसको कंसंट्रेशन में चेंज करने के लिए हम करेंगे मोल पर डेसीमीटर क्यूब, यानी ये सारे को वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे। A minus x over volume, ये बन गया मोल पर डेसीमीटर क्यूब। ये आ गया B minus three x over volume, mole per decimetre cube है, यानी ये सारे कंसंट्रेशन में कन्वर्ट हो गए, सबको हमने वॉल्यूम से डिवाइड कर दिया। अब इस रिएक्शन का केसी लिख लेते हैं। इस रिएक्शन का केसी किसके बराबर आएगा? ये रिएक्शन है हमारे पास नाइट्रोजन हाइड्रोजन से मिलकर अमोनिया बनाता है, तो केसी किसके बराबर होता है? Product over reactants. Product क्या है? अमोनिया। अमोनिया के कितने मोल हैं? टू। तो जो भी कोएफिशिएंट होता है वो एक्सपोनेंट बन जाता है अमोनिया का स्क्वायर ओवर क्या आ गया? नाइट्रोजन का एक ही मोल है, हाइड्रोजन के तीन मोल हैं, तो उसका एक्सपोनेंट थ्री आ जाएगा। इस केसी के एक्सप्रेशन में हम ये वाली वैल्यूज लगा देते हैं जो इक्विलिब्रियम पर हैं, क्योंकि ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, हमने इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन ड्राइव करना है। तो अमोनिया के लिए क्या है? टू एक्स ओवर we, यहां पर टू एक्स ओवर we लगाएं तो उसका स्क्वायर आ जाएगा, टू एक्स ओवर we का स्क्वायर, जबकि नाइट्रोजन की जगह आ जाएगा A minus x over V और हाइड्रोजन की जगह आ जाएगा B minus three x over V का स्क्वायर। तो ये सॉरी स्क्वायर की बजाय यहाँ पर क्यूब आएगा, ये क्योंकि हाइड्रोजन का यहाँ पर हमारे पास क्यूब है।
तो ये आ गया b minus three x, ये हमने हाइड्रोजन की जगह यहाँ सब्सटीट्यूट करना है और इसका क्यूब आ जाएगा b minus three x over v। इसको हम यूं भी लिख लेते हैं, ये टू एक्स ओवर we है तो इसको हम कर सकते हैं four x square over v square. तो ये आ गया four x square over v square. ये a minus x over v है, वी ऊपर चले जाएगा तो ये आ जाएगा v over a minus x, और ये b minus three x over v का क्यूब है तो v का क्यूब हम ऊपर ले जाते हैं, b minus three x का क्यूब नीचे रह जाएगा। तो यहाँ से कैंसिल कर दें, ये वॉल्यूम का स्क्वायर यहाँ वॉल्यूम के क्यूब से कैंसिल होगा तो एक वॉल्यूम यहाँ पर v बच जाएगा, यानी ये इस तरह से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ एक v बचेगा तो ऊपर आ जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, ये v और ये v, v square, और नीचे आ जाएगा a minus x over b minus three x का क्यूब। ये है equilibrium constant expression for equilibrium constant expression for Haber process for ammonia synthesis. यानी सिंपली हमारे पास जो भी इक्वेशन है हम उसमें ए और बी मोल्स लिख लेंगे, फिर जितने बैलेंस केमिकल इक्वेशन में मोल है रिएक्टेंट के उतने कम कर देंगे। इसका एक मोल है तो ए माइनस एक्स, इसके तीन मोल हैं तो बी माइनस थ्री एक्स, जितने प्रोडक्ट के मोल बन रहे हैं एक्स को उतने से मल्टीप्लाई कर दें टू एक्स, और फिर इसको वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे ताकि कंसंट्रेशन के यूनिट बन जाए मोल पर डेसीमीटर क्यूब। और फिर ये जो केसी है हमारे पास प्रोडक्ट ओवर रिएक्टेंट की रेशियो, इसमें ये वाली वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे। अब जो भी गिवन डाटा होगा, जो वो मोल देगा, हम उसके लिहाज से यहाँ पर x की वैल्यूज और a और b की वैल्यू यहाँ पर सब्सटीट्यूट करके Kc की वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसा कि एक एग्जांपल सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर देखें हमारे पास है one mole of ethyl alcohol was treated with one mole of acetic acid, यानी एसिटिक एसिड और इथाइल अल्कोहल आपस में मिलते हैं। Two by third of acid, जो एसिड है उसका टू बाय थर्ड एस्टर में चेंज हो जाता है एट इक्विलिब्रियम। इस रिएक्शन का केसी क्या होगा? अब रिएक्शन क्या है कि एसिटिक एसिड है, एसिटिक एसिड का हमारे पास वन मोल है, वो कहता है कि हमारे पास अल्कोहल का भी वन मोल है। जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुआ तो इसका मतलब है ये दोनों हमारे पास जीरो हैं, जब टाइम हमारे पास जीरो है, इस तरह से। अब जब इसमें कंसंट्रेशन में चेंज आएगी तो हम इसको कहेंगे एक्स और एक्स, ये हमारे पास प्रोडक्ट एक्स बनेगा, ये भी एक्स बनेगा, तो ये क्या बन जाएगा one minus x one minus x, यानी ये चेंज इन कंसंट्रेशन है, ये प्रोडक्ट बनेगा प्लस एक्स, और जबकि रिएक्टेंट में इतनी कमी हो जाएगी ये वन माइनस एक्स और वन माइनस एक्स।
अब हमें पता है इक्विलिब्रियम पे जाके प्रोडक्ट बनता कितना है। जब रिएक्शन इक्विलिब्रियम पर आता है, जब टाइम इक्विलिब्रियम आता है, तो तब हमारे पास जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है टू बाय थ्री। अगर ये टू बाय थ्री बनेगा तो साफ जाहिर है ये भी टू बाय थ्री बनेगा, क्योंकि बैलेंस केमिकल इक्वेशन में दोनों के मोल इक्वल हैं, ये भी वन मोल है तो ये भी वन मोल। इसका मतलब है ये x की वैल्यू है जो ये हमें यहां से पता चली कि टू बाय थ्री प्रोडक्ट बनेगा। X की वैल्यू वन में से माइनस कर दें, ये आ जाएगा one minus two by three. X हमने इसमें से माइनस कर दिया, ये भी आ जाएगा one minus two by three, means ये बच जाएगा वन बाय थ्री और यहाँ पर ये भी बच जाएगा वन बाय थ्री, ये आ जाएगा हमारे पास टू बाय थ्री और ये भी हमारे पास आ जाएगा टू बाय थ्री। ये वाली वैल्यू हम जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखते हैं हम उसमें सब्सटीट्यूट करेंगे। ये यहाँ पर ये वाली वैल्यू प्रोडक्ट के लिए क्या लगाएंगे, two by three two by three, जबकि रिएक्टेंट के लिए क्या लगाएंगे, one by three one by three. यानी यहाँ पर जो हमारे पास प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट के लिए हम यहाँ पर लगाएंगे टू बाय थ्री और दूसरे वाला प्रोडक्ट भी हमारे पास है टू बाय थ्री, और फिर इसको डिवाइड किससे करेंगे, रिएक्टेंट से, और रिएक्टेंट के लिए क्या लगाएंगे, one by three into one by three. तो यहां से ये थ्री कैंसिल हो जाएंगे, ये बच जाएगा सिर्फ टू इंटू टू। तो इसका मतलब है इस रिएक्शन का जो केसी है वो फोर आ जाएगा। तो इस तरह से हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन से केसी की वैल्यू निकाल लेते हैं। Kc simply product over reactant की रेशियो होता है। इक्विलिब्रियम पर केसी निकालने के लिए हमें रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों की कंसंट्रेशन चाहिए होती है और वो कंसंट्रेशन हम इस तरह से बैलेंस केमिकल इक्वेशन से फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले तो जितने मोल गिवन है, one mole one mole given है, प्रोडक्ट जीरो होगा स्टार्ट में। उसके बाद जितनी चेंज आई ये दोनों एक्स बनेंगे, जितने इनके मोल हों उतने एक्स बनेगा। ये वन है तो वन एक्स बनेगा, ये भी वन है, ये भी वन एक्स बन जाएगा। और फिर जितने रिएक्टेंट के मोल हों, वन है तो उतने एक्स कम हो जाएंगे, माइनस एक्स, और ये भी माइनस एक्स। एक्स की वैल्यू हमें पता है, प्रोडक्ट उसने खुद बता दिया था कितना बनेगा, two by three, two by three, ये एक्स है तो ये उतना ही माइनस हो जाएगा। One minus two by three, ये बच गया one by three, one by three और two by three, two by three. ऊपर प्रोडक्ट आ जाएंगे two by three, two by three और नीचे रिएक्टेंट आ जाएंगे one by three, one by three. तो इस तरह इस रिएक्शन का केसी फोर आ जाएगा। ये था डियर स्टूडेंट्स हमारा एक छोटा सा लेक्चर equilibrium कांस्टेंट एक्सप्रेशन के बारे में।
नेक्स्ट लेक्चर जो होगा हमारा, उसमें हम डिस्कस करेंगे कि डिफरेंट इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो हैं उनके दरमियान आपस में रिलेशनशिप क्या है। Thank you very much.